हमारी लड़ाई आतंग्वात के खिलाब है, मानवता के दुश्मनों के खिलाब है, हमारी लड़ाई कस्मीर के लिए है, कस्मीर के खिलाब नहीं है, कस्मीरियों के खिलाब नहीं है, पिछले दिनों, कहां क्या हुआ, गटना छोटी थी की बड़ी थी, कस्मीरी बच्चों के साथ, हिंदुस्तान के किसी कौने में, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, मुद्दा ये नहीं है, इस देश में ऐसा होना नहीं चाहिए, कस्मीर का बच्चा बच्चा, वो भी इन आतंगवादियों से परेशान है, वो भी आतंगवाद को खत्म करने के लिए, हमारे साथ आने के लिए तैयार है, हमें उसको साथ रखना है, आपने देखा होगा, अमर्राथ की यात्रा, देश से लाखों सद्धालू जाते हैं, अगर उनकी कोई देखभाल करता है, तो ये मेरा कश्मीर का बच्चा करता है, कश्मीर के लोग करते हैं, एक साल पूर्वा, अमर्राथ यात्रियों पर गोली चली थी, और आपने टीवी पर देखा होगा, उन यात्रियों को, जब गोलिया लगी, वे घायल हुए, तो उनको खुन देने के लिए, कश्मीर के मुसल्मान कतार लगा करके खड़े हो गए थे, हिंदुस्तानियों की जान बचाने के लिए खड़े हुए, आज मी कश्मीर में, जैसे हिंदुस्तान के जवान मरते हैं, शहीद होते हैं, वैसे, कश्मीर के लाल भी, ये आत्रंगवादियों की गोलियों से होते हैं आर इसलिए हैं जब कुछ लोग बले वो दो हो चार हो फांच हो लेकिन ऐसे लोगों की ऐसी हरकतें उन लोगों को टाकत देती हैं जो बारत तेरे टुकडे होंगे गैंग इन्सा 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 का लाल उसकी हिभाज़त करना बेरे हिंदुस्तान के हर नागरिक का काम है बताओ भाई यो हाथ उटाकर आप ये जिम्मेवारी निभाओंगे क्या मैं देज से निरोट करता हूँ हमारी लडाई आतंगवाद के खिलाफ है मानोता के दुश्वन जो है उनके खिलाफ है और मैं कश्मीर के मेरे भाई यो बेनों को भी विस्वाद दलाता हूँ चालिस साल से आप भी आतंगवाद के भुक्त भोगी हो तीन जीलों में कुछ मुठी भर लोगों की पना से ये खेल चलता रहा है चाहे जम्मू हो लडाख हो कश्मीर के और हिराके हो वे आज भी शांती चाहते हैं आप जानकर के हरान हो जाओंगे कभी बहुत सी बाते मिडिया में देश सुनने को नहीं मिलती है दो साल पहले कश्मीर के पुराने पंच सरपंच क्योंकि कई वर्सों से वहाँ चुनाव नहीं हुआ था सो से जादा पंच सरपंच प्रधान मंतरी निवास्थान पर मैंने मुझे मिलने आये थी सारे कश्मीर घाती के से तो मैंने उनसे कहा आप आये हैं मुझे खुशी है उनकी मांग थी कि चुनाव करवाओ वहाँ पंच सरपंच के चुनाव नहीं हो रहे थे अभी पंच सरपंचों से मैंने कहा था दो साल पहले तब तो सर्पंच नहीं रहे थे लेकिन पहले सर्पंच थे मैंने उनसे कहा आप मुझे एक वादा करिए और वादा निभाना होगा तो मेरे कश्वीर घाटी के इन भाईयों बहनों ने मुझे कहा कि मोधी जी आप कहिए हम अपना सर कटा देंगे लेकिन वादा नहीं तोड़ेंगे मैंने कहा लेकिन आपने मेरा मैं क्या मांगता हूँ तो सुना नहीं है बोले आप कुछ भी करिए हम पूरा करेंगे और मेरे भाईयों भणों मैं देश के सामने पहली वार ये घटना सुना रहा हूँ मैंने उनसे कहा कश्मीर गाटी के पंच सरपंचों से मैंने कहा कि आप गाटी में ये आतंगवादी स्कूले जला रहे है इसको बंद करवाई ये किसी भी हालत में होना नहीं चाहिए सब के सब पंच सरपंच ने मुझे कहा कि मोदी जी इसके बाद हम जान की बाजी लगा देंगे लेकिन आतंगवादियों को स्कूल जलाने नहीं देंगे मैंने उनसे कहा था जब आतंगवादी स्कूल जलाता है तब इमारत नहीं जलाता है आपके बच्चों का भविश्य जलाता है और आज आज मैं गर्व के साथ कहता हूँ कि मेरे कश्वीर के गाती के उस पंच सरपंचों ने आज दो साल हो गए एक भी स्कूल जलने नहीं दिया है आतंगवादियों को पकड़वा दिया आतंगवादियों के खवर पुलिस को दि लेकिन स्कूल जलने नहीं दिया है और इसलिए मेरे भाईयों बेनों गल्ती से भी अगर हमें लड़ाई जितनी है आतंगवाद को जड़ से उखाड़ना है तो हम गल्ती न करे आतंगवादी आतंगवादी है कश्मीरी आज भी आतंगवादियों के कारण मुसीबते जेल रहा है वो भी उससे मुक्ती चाहता है लेकिन पहले सरकारों ने ऐसे बीजबोए कि उनके सपने पूरे नहीं हुए आज कश्मीरीों के सपने अगर कोई पुरा करेगा तो यही हिंदुस्तान करेगा यही हिंदुस्तान के सरकार करेगी बड़े बाई